रोजाना राशी फल देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शाथ ही बैल आइकन को भी प्रेस कर दें मित्रों जै मातादी, मित्रों आप सभी का हार्दिक शौगत है आपका अपना यूट्यूब चैनल में मित्रों 18 जुलाई रवी बार आपका देनिक राश्टि फल की महत्वपोन जानकारी लेकर हम हाजिर हैं 18 जुलाई रवी बार आपके लिए कैसा रहने वाला है इस वीडियो में जानेंगे किस परकार के परिणाम इस दिन आपको मिलने वाली है जानने के लिए इस वीडियो के शुरू से अंत तक जरूर बने रहें चलिए सबसे पहले बात करते ही आज की पंचांग 18 जुलाई दिन आज रवी बार का है और आसाड मास के सुकल पग्स की नौम में तिथी बन रही है यहां रात्री के 12 बश कर 29 मिनट तक रहने वाला है और इसके उपरांथ 10 में तिथी आरम हो जाएगी नक्षत रहेगी सुवाती नक्षतर यहां रात्री के 12 बश कर 8 मिनट तक रहने वाला है और इसके उपरांथ विसाखा नक्षतर आरम हो जाएगी आज का सोरी उदे का समय सुभह के पास बचकर पच्वन मिनट पर और सुर्यास्त होगा शाम साथ बचकर दस मिनट पर और सोरी रासी रहेगा करक रासी पर और चंद्रमा आज तोला रासी पर गोशर करने वाले है आज के दिन का सुभश समय यहां दो पहर के बारा बचकर छे मिनट से तक्रिवन एक बजे तक रहने वाला है यहां समय में सुभ और नए कारी की सुरुआत बिलकुल कट शकती है और आज का राहुकाल का समय रहेगा शाम 5 बचकर 31 मिनट से लेकर ठीक 7 बचकर 10 मिनट तक राह शमय और सुब माना जाता है चलिए अब बात करते ही आपका देनिक राश्य फल में राश्य वाले जाट तक हम आपको बताना चाहेंगे आज आपको धर्म कर्म में मन लगीगा और आज किसी प्रबुद व्यक्ति से मुलाकात आपके जीवन को नई दिशा देगी और अपने ल के लिए आज का दिन काफी अनुकुल है और आर्थिक लाव आज आपको हो शकता है साथ ही दोस्तों नई योजनाएं आज आपकी बनेंगे और संबंधियों के साथ सार्थक चर्चा हो शकती है वहीं दोस्तों मित्रों से मुलाकात होगी और समाजी कारियों में आज आप हि नाम लाएगा और घरेलू तनाव को दूर करने में सहायक होगा शाथ ही दोस्तों कोई भी कदम उठाने से पहले किसी विसे सग्य से शलाज जरूर लें अगर आप अपनी घरेलू जिम्मेदारियों को नजर अंदाश करेंगे तो आपके साथ रहने वाले कुछ लोगों को किल्कुल न वरते और यह शमें ऑफिस या कारेस्थल पर तनाव पूर्ण इस्तती हो शकती है उसका आपको ध्यान रखना है और आज आप शंभल के रहें दोस्तों अगर इन शवी बातों से आप शहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर कर दें शाथ ही सच्चे मंश कमेंट बॉक्स में जय गनेश अवस्य लिख दें धन्यवाद दिन आपका सुब रहें